नमस्कार, मैं रविरंजन कुमार और आप देख रहे हैं Bihari news. दोस्तों, हम आज अपने बिहार के जिले में पर्यटन स्थल की सीरीज में Khagaria जिले की बात करेंगे। वहां के दर्शनीय स्थलों के बारे में जानेंगे। 10 मई 1981 को जिले के रूप में अस्तित्व में आने वाली यह पहले मुंगेर जिले का अनुमंडल था। Khagaria में भ्रमण के लिए धार्मिक महत्व के कुछ महत्वपूर्ण स्थान हैं, तो आइए जानते हैं इनके बारे में। पहले हम बात करेंगे KatyayaniSthan की। Khagaria जिले के Farqia इलाके में स्थित Dhamara Ghat रेलवे स्टेशन के समीप मां कात्यायनी का दरबार स्थित है। यह देश भर में 52 शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ है। कहा जाता है कि दक्ष यज्ञ में भगवान शंकर के अपमान से मोहम्मद सती ने आत्महत्या कर लिया था। शोकाकुल महादेव विक्षुब्ध हो गए। सती के शव को कंधे पर लेकर उन्होंने रुद्र रूप में तांडव करना शुरू कर दिया था। सृष्टि को असंभवी विनाश से बचाने के लिए तब भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से सती के अंग भंग किए थे। सती की दिव्य देह के विविध अंग अलग अलग क्षेत्रों में जा गिरे थे। जहां जहां उनका अंग गिरा वहां वहां शक्तिपीठ बन गए। यहाँ पर कोसी नदी के तट पे उनका दाहिना हाथ गिरा था। इस जगह को कात्यायनी स्थान कहे जाने के पीछे का कारण स्कंद पुराण से मिलती है, जिसमें जिक्र है कि कात्यायन ऋषि कोसी नदी के तट पर रहते थे। प्रतिदिन सुबह माँ भगवती का आराधना करते थे। एक दिन माँ खुश होकर उन्हें दर्शन दी। इस जनश्रुति के कारण इस मंदिर को कात्यायनी मंदिर कहा जाने लगा। दूसरा है Shyamlal national high school Khagaria. 1910 में स्थापित इस स्कूल का नाम इस स्कूल के जमीन देने वाले श्री श्यामलाल जी के नाम पर पड़ा। स्कूल के विद्यार्थियों और शिक्षकों का स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण योगदान रहा। स्वतंत्रता आंदोलन में हमारे वीर क्रांतिकारियों के आपस में मिलने का एवं रणनीति बनाने का कई गुप्त स्थान थे। उनमें से एक स्थान क्रांतिकारियों के मिलने का एक प्रमुख स्थान था। तीसरा है सिन्हौली दुर्गा स्थान। Khagaria शहर से सटे सिन्हौली दुर्गा स्थान में दशकों से मां दुर्गा विराजमान है। श्रद्धालु इसे शक्तिपीठ समझकर पूजा अर्चना करते हैं। इस मंदिर से जुड़े रोचक बात यह है कि 200 साल पूर्व पंचायत के ही एक खेत जोतने के क्रम में मां दुर्गा की मूर्ति मिली थी। मूर्ति को एक ब्राह्मण गोपी ठाकुर ने उठाकर अपने घर के निकट एक कुएं पर स्थापित कर दिया। मां दुर्गा की मूर्ति को कुआं पर स्थापित करने के बाद स्वप्न देखकर गोपी ठाकुर ने अपने पंचायत के गणमान्य लोगों से इस पर बात की। बाद में गांव के लोगों के प्रयास से मूर्ति को कुआं से हटाकर गांव के दक्षिणी छोर पर स्थापित कर दिया गया। अब हम आगे बात करेंगे 52 कोठी 53 द्वार की। भूल भुलैया के नाम से जाने जाने वाला यह महल गोगरी अनुमंडल स्थित भतखंड गांव में गंगा किनारे राजा बैरम सिंह द्वारा 1663 ईस्वी में बनाया गया था। यह ऐतिहासिक महल 52 कोठरी 53 द्वार के नाम से विख्यात है। यह महल मुगलकालीन है। इसकी वास्तुकला आज भी जीवंत है। इस महल के अंदर एक मंडप है जिसके चारों ओर ईंटें मारने से अलग अलग तरह की आवाजें आती है। इसके अंदर एक सुरंग भी है। उस सुरंग द्वारा राजा और रानी पूजा करने के लिए मंदिर आते थे। इस महल में 27 तरह के ईंटों का प्रयोग किया गया था। इसे भूल भुलैया इसलिए कहते हैं क्योंकि अगर कोई अनजान इसमें घुस जाए तो वह फिर जल्दी निकल नहीं पाता। हालांकि यह ऐतिहासिक महल सरकार और जिला प्रशासन की उदासीनता के कारण आज तक पर्यटन विभाग के नक्शे पे नहीं आ पाया है और इसकी स्थिति थोड़ी खराब हो चुकी है। Khagaria के Farqia क्षेत्र में एक प्रसिद्ध गौशाला मेला लगता है। यह मेला 128 सालों से लग रहा है। उत्तर बिहार का प्रसिद्ध गौशाला मेला शुरुआत के दौर में एक दिन के लिए लगता था, बाद में 3 दिनों का एवं कालांतर में 7 एवं 8 दिनों का किया गया। यह मेला छठ पूजा के दिन लगता है। तो दोस्तों, बिहार के पर्यटन स्थलों में हमने आज Khagaria जिला के पर्यटन स्थल के बारे में जाना। आगे वीडियो में हम आपको बिहार के अन्य जिलों के दार्शनिक स्थलों के बारे में बताएंगे। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल Bihari news को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारा कोई भी अपडेट आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तब तक के लिए धन्यवाद।